देवरिया नरसनहार में योगी बुल्डोजर एक्शन की तैयारी में दोनों पक्षों से 33 नामजद 50 अज्याद पर मुकदमा दर्ज अब तक 16 गिरफतार देवरिया में एक ही परिवार के 5 लोगों और दूसरे पक्ष के एक व्यक्ती को मौत के घाट उतारे जाने के बाद अब एक्शन शुरू हो गया है जमीन विवाद में पूरे परिवार को मौत के घाट उतारने के आरोपी परिवार के मकान की मापी चल रही है और अब योगी बुल्डोजर एक्शन की तैयारी है पूर्व जिला पंचायत सदस्य प्रेम चंद यादव और सत्य प्रकाश दुबे के बीच चल रहे जमीन विवाद में सोमवार की सुभे 6 लोगों की लाश किरी प्रेम यादव की हत्या के बाद सत्य प्रकाश दुबे के 5 लोगों की हत्या कर दी गई एक मासूम जिंदगी की जंगलत डेडी रहा है परिवार में एक मात्र पुत्र बचा हुआ है जो घटना के समय पाट कराने गया हुआ था प्रशासनिक अधिकारियों का कहना है कि जमीन मापी के बाद अगर गड्ड पर ही पाई गई तो मकान पर बुल्डोजर चलेगा मीडिया में दावा किया रहा है कि मंगलबार गुदवार की रात को भी बुल्डोजर एक्शन हो सकता है शोभिता दुबे की तहरीर पर 28 नमजद केस दर्ज देवरिया नर सनहार में मारे गए सत्विल प्रकाश दुबे की बेडी शोभिता दुबे की तहरीर पर पुलिस ने में प्रकाश यादव, रामजी यादव, रामधमन यादव, गोरक यादव, परमहंस यादव, देवानन्द यादव, श्याम यादव, अभिशेक यादव, दुर्गेश यादव, नवनाथ मिश्र, पुर्फ पट्टू, दिवाकर दिवार अमरनाथ तिवारी, गौवन तिवारी, श्रीपकाश दुबे, श्रीराम दुबे, प्रभात दुबे, नीरु दुबे, शिवम दुबे, रामायन पाल, रघुवीर पाल, सुग्रीब तिवारी, गौरी शंकर तिवारी, प्रदीप राजभर, फर्शुराम राजभर, बेचु रुद्रपुर कोटवाली थाने में केस दर्ज हुआ है